क्लासिक लेजेंज ने भारत में जावा पेराग बॉबर मूटरसाइकल लाँच कर दी है जिसकी कीमत एक लाग चौरानवे हजार रुपे रखी गई है नई जावा पेराग देश की सबसे सस्ती बॉबर मूटरसाइकल बन गई है और उसे शोकेस करने के ठीक एक साल बाद लाँच किया गया है ये बाइक बीए सिक्स वानकों वाली होगी और जनवरी 2020 से इसकी बुकिंग शुरू की जाएगी वहीं 2 अपरिल 2020 से बाइक की डिलिवरी भी शुरू की जाएगी जावा पेराग के बुकिंग सिर्फ तीन महिनों के लिए रखी जाएगी नई जावा पेराग को बॉबर डिजाइन पर बनाया गया है जो रेट्रो डिजाइन और फ्लोटिंग सिंगल सीट के साथ आकरशक टेल लाइट, टियर ड्रॉब फ्यूल टैंक और ब्लैक टाउट इंजिन पेंट जॉब के साथ आता है मोटरसाइकल की साथ पिछली सीट का विकल्प नहीं दिया गया है बाइक में 334 सीसी का सिंगल सिलिंडर लिक्विट कूल इंजिन लगाया गया है जो 30 BHP पावर और 31 Nm पीक टॉट जिनरेट करता है कंपनी ने बाइक की इंजिन को 6 स्पीड गियर बॉक्स के साथ लेस किया है यामाः इंडिया ने स्वाचे क्रूप से रिकॉल जारी किया है जिसमें 13,348 यूनिट यामाहा FZ25 और यामाहा फेजर 25 मोटरसाइकल रिकॉल की गई है जाबान के इस टूविलर निर्माता का कहना है कि 12,620 यूनिट FZ25 और 728 यूनिट फेजर 25 का हेड़ बोल्ट कवर डीला होने के खत्रे के को देखते वे रिकॉल किया गया है सभी प्रभावेट मोटरसाइकल जून 2019 में बनाई गई है और कंपनी ये काम मुफ्ट में करेगी जिसके लिए यामाहा के ऑथोराइज डीलर्स ग्राहकों उसे संपर्क कर रहे है ट्राइम मोटरसाइकल ने छोटा टीजर विडियो जारी करके ये जानकारी भी है कि नई ट्राइम टाइगर रेंज को दिसंबर में लॉंच किया जाएगा टीजर विडियो में लिखा हुआ है कि नई टाइगर 900 दो वेरियंस रैली और जीटी में उपलब्द कराई जाएगी ये संबहवेट ट्राइम की मिदल बेट टाइगर का नया नाम हो सकता है जिसे 900 CC इंजिन दिया जाएगा और बाइक को पुरी तरह आफ रोडिंग के लिए रैली वर्जिन में उपलब्द होगी वहीं लंबी दूरी रह करने के लिए रोड के हिसाब से बना टूरिंग वेरियंट जीटी होगा फिलहल कंपरी ने ट्राइम टाइगर 900 की ज्यादा जानकरी उपलब नहीं कराई है लेकिन हमारा मानना है कि बाइक का इंजिन सो से ज्यादा बीएच्पी पावर जेनरेट करेगा और बाइक पुरी तरह नए इलेक्ट्रोनिक सूट के साथ आएगी